अथे हैपि होली है Welcome to my new vlog, this is holy vlog और ये मैं क्या कर रही हूँ, मैं खुद के ही हाथ में कलर कर रही हूँ और इसके बाद मैं क्या करने वाली हूँ, आप देख सकते हैं, बहुत ही ईजी सा तरीका है जो की next holy में आप भी कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही मज़ा आता है लिग खुद backend कलर हैं और उसके बाद मैं टीशर्ट पें कलर करने वाली हूँ यह देख के यह मैं पने हैंडम में लगा रही हूँ उसके बाद मैं टी-शेट में लगा रही हूँ ये टी-शेट हमने पिछले साल होली में खरी दी थी और सेम ऐसे ही प्रोसेस पिछले साल भी की थी ये कलर बहुत ही इसली हैंड से और टी-शेट से भी निकल जाते हैं दुलने के बाद मैंने ये color टी-श़ट पे लगा के उसके बाद इसका look कैसा आया है मैंने shorts वीडियो में भी upload कर रखा है आप उसमें भी जाकर देख सकते हैं आज होली के दिन मैंने कोशिश की है कि मैं जादा से जादा वीडियो शूट कर पाऊं कहीं कहीं पे मैं शूट ही नहीं कर पाई हूँ बहुत सारी जगे पे बिकास हम भूली जाते हैं जब मस्ती करने लगते हैं कि वीडियो भी हमें शूट करना है पर तब भी मैंने कोशिश की है और आप लोग भी बताईएगा कि आप लोग हुली कैसे बनाते हैं और जब होली जली तब हमें पता ही नहीं चला और उसका वीडियो में शूट कर ही नहीं पाई और इस बार होली में हमने खूब धेर सारी मस्ती की घर से तो हम बाहर नहीं गए क्योंकि इस बार होली में बहुत जादा गर्मी पहले से ही स्टार्ट हो गई है तो हम घर से बाहर नहीं गए हमने घर में ही सबके साथ खुब मस्ती की और गाओं में हमारे आंटी अंकल रहते हैं वहीं पर हम जाते हैं कुछ धेर सारी मस्ती करते हैं और मेरे पापा मम्मी बड़े पापा ये लूग तो आहीं नहीं पाए क्योंकि उन्हें चुटते हैं आपस में ही लगा रहे है थोड़ा थोड़ा कलर वाओ कितनी खुश है लगा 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 इनको लगा ये देखो होली खेली जा रही है बहुत शांती पूर तरीके से देखो शबला का चुटते है खेले में गांदेखो इजय कहाला लहां में आज मैंन ही खेल जी को हुली है इसके बाद, चलो, बच्चा पार्टी होली खेल रही है, चलो, डान्स करो, बज़ रहे हैं, तो लोग उसी कर लोग, उठारे हैं अपने इगर में, बचानी की जरूरत ही नहीं है, चीको आ गई हमको करन लगाने के लिए, ये देखा चीको कितने प्यार से करन लगा रही है, वाओ, आप देगा करो, हाँ, सो गाइस, अब हम वीडियो शूट कर रहे हैं, इंस्टाग्राम वीडियो शूट, जो कि अभी मैं यूट्यूब पे भी अपलोट कर लूँ, यूट्यूब शॉट्स में आप देख सकते हैं, कलर बहुत लग गया है, ये वीडियो शूट कर दोडा के कलर लगा रही है। वाहिए बाइब दॉक एप खांगुर भी या ना गोड़ है अप खा रहे हैं अंगूर कि खोड़ो सा एनरजी मिल जाए यह यह ली अंगूर खा रहे हैं आप लोग भी खाएंगे क्या कर रहे हैं क्या काचू अब जाएड़ को आप आट वास कर लो पर यह प्योंस के लिख बिल्कुल खाते नहीं हैं अब तो नाग कोट के लिखा रेते हैं तो माने वस्ते काम एलाटन को अजुटाएं पटाएं ये देखो इसमे को एक आख काला काला सा भी लगा हुआ है तो इसमे डूद रही थी आप अब ये लुग चश्मा लगा के अब लग फोटो क्लिक कराएंगे पिछले साल हमने चश्मे खरीदे थे और वो रक्षे हुए थे हैं और तुमको भी चश्मा लगा के फिच्माना है फोटो यह भी लगाओ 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 देखे जड़ा वाओ गुड़ अब एड़ा है तो क्या हुआ और अब हम कुछ फोटोस लिख तराने वाले हैं चश् आप जा रहे हैं फोटो फिल्क कराने को यह तो टेस्टेट लगा के आई हैं कि हांके कहीं खराब नहों जाएं प्लिक कराते हैं कुछ भी कुछ के बाद अब्लोट करेंगे इसके जश्ट बाद देख सकते हैं चीकू को सबसे पहले ही नहला दिया गया है और वो हाफ रेडी हो चुकी है अभी इनका लेहंगा पहनना बागी है इसके बाद यह लेहंगा पहनेगी पर उससे पहले यह वीडियो शूट करा रही है देख लीजी आप कैसे शूट कराती है यह वीडियो इसका यह लेहंगे वाला वीडियो में शॉट्स वीडियो में अपलोड करूंगी आप लोग देखिएगा जरूर बहुत ही प्यारा सा बना है और चीकू को यह वीडियो शूट्स कराने में बहुत मजाता है आप देख बहुत इंजॉय कर रही है वो साथ ही मैंने अपना वीडियो शूट किया था है उससे भी मैं शॉट्स वीडियो में अपलोड करूंगी आप देख सकते हैं इसके लिए घर में सब लगे हुए थे अंकल तो सीडियो पर बैठे देख रहे थे और हस रहे थे बाकी अड़क त तो देखिए अब ये लोग जा रहे थे तो काजू और ये सब लोग फैर चू रहे हैं और उसके बाद हमने इन से बोला चलिए बुगा एंट फूफा जी आपकी वीडियो शूट करते हैं पापा के बुगा एंट फूफा जी है लेकिन हम लोग भी इने बुगा एंट फू करते हैं और सच बताएं ये लोग बहुत खुश थे मैंने बुगा से बोला फूफा की कंदे पे हाथ रखो और फूफा भी बच्चों के सामने शर्मा गए और नीचे सर करके हसने लगे बट ये लोग बहुत जाधा खुश थे उसके बाद बूले हमारे घर भी आना तुम हम लोग बहुत साल हो गए हैं इनके हां नहीं गए ये बुला रहे थे कि इस बार सब लोग ही घट्टे हमारे घरा नाम ने बोला ठीक है आएंगे और फूफा भूगा को देखो ये गड़ी है दोनों ये जहां मन होता है बस मस दोनों चल देते हैं अब आंटी भूआ के पैच हुई उसके बाद सब ने उनको बाए बाए कहा उसके बाद ये लोग फिर निकल गए चीको तयार हो चुकी है ये देखो लाइनर लगाई है और क्या लगाई हो लिपस्टिक लगाई है और चूड़ी पहनी है चूड़ी दिखाओ कंगन दिखाओ कंगन पहनी है नेल पेंट लगाई है नेल पेंट दिखाओ नेल पेंट भी लगा ली है वाव चीको तयार हो ग यह क् Tulis देखो चीकु होली मिल रही हैं वाओ यह कौन से तरीका है चीकु का चीकु होली मिल रही है Dick Brights अंजेसे राइस के बाद य। चैनल यह देखो है कि ही मिल रही है जीकु अपनी मम्मी से होली मिल रही है तो मैं गॉड़ देखें और यह देखें अपी मैंने खा लिए और जा आगी है कपड़े निकालने बहुत है तो इसे निकाल दो पी यह कपड़े चेंज करें देखो का इसे पड़ गई है यह टानी उठा के अपनी प्रें और जारी निकाल देखें गधान मैं अपनी मैं जारी होड़े आगा करूंगी उसके बाद में चेंज करूंगी तुड़ी मैं थंग गई क्या लगा क्या यह बड़ा चमत रहा है हुझ है में कितना कर दो मैं तो St दूली का दूसरा दिन है और हम लोग जग चुके हैं तुर द हुट है आए एक लाहती ही आयदक्क लगाती है ऩंवे Lumrs कि अब बता हो, क्या लगा दियो? कुछ नई, बस फेस्वास लगा के इतना चमकती हैं कोई और बी चमकता है आप लोग बताईएगा और हम लोग खा रहे हैं चने मारे केतों से चने तोड़के लाए हैं अगल और हम लोग खा रहे हैं कि इसके बाद के खाये अभी चाय पीएगे अभी हमने चाय ने पीगए अभी चाय पीएगे मजनू शो रही है वुक्स बी सो रहा है सब सो रहा है हम लोग जगें वह बैठे हैं इगुभी जगें बेपह में बैठे हैं खुदी बनाय है या फिर मार्केट से पर्चेस किये है, ये मेरी अंटी ने कुछ बनाय है, कुछ बुआ के ःहाँ से आयवुए है, तो देखिये इतने कलर् फुल से पापड वो भी ये कलर्फुल सी होली में कितने फिर हमने पापड और चाय खाया और पिया, ये सब करने के बाद दोपहर में हमने लंच किया और आंटी ने यहां के लिए भी बना के पैक कर दिया फिर हम निकल गए थे वापस और वापसी में आप रास्ते में देख सकते हैं क्योंकि होली के दूसरे दिन ही हम निकल गए थे तो बिल्कुल भी ट्रैफिक नहीं है रास्ता एकदम क्लियर है तो हम जल्दी ही पहुँच गए थे और गाड़ी में बैठके बहुत ज़्यादा वोमिट सी आने लगती है इसलिए मजनु अक्सर कोसिस करती है कि वो गाड़ी में आगे ही बैठ है सो गाइस कैसा लगा आप लोग को ये व्लाग कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिएगा जिससे मेरी अपकमिंग सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आएगी और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए और पुक्स को आप देख सकते हैं हमेशा की तरह इधर से गया था तब भी वो सो रहा था रास्ते में और उधर से भी ये सोही रहा है जब भी ये घर आता जाता है रास्ते में एक नींद जरूर मार देता है सो गाइस मिलते हैं नेक्स ब्लॉग में तिल देन बबाई